Welcome to KB Thind class. पिछली क्लास में हमने उद्योग में मनोविज्ञान चैप्टर के अंतर्गत व्यावसायिक चयन या कर्मचारी चयन का अध्ययन किया था। आज की क्लास में हम इसी चैप्टर के औद्योगिक क्षेत्र में कार्य की उपयुक्त दशाओं का अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। औद्योगिक क्षेत्र में कार्य की उपयुक्त दशाएँ, जिन्हें अनुकूल दशाएँ भी कहा जाता है। औद्योगिक क्षेत्र में कार्य की उपयुक्त दशाओं के अंतर्गत उन सभी कारकों को शामिल किया जाता है जो श्रमिकों को कार्य करते समय सहायक होती हैं। इन दशाओं को दो वर्गों में विभक्त किया जाता है, भौतिक दशाएँ और मनोवैज्ञानिक दशाएँ। सबसे पहले हम कार्य की उपयुक्त यानी कार्य के अनुकूल भौतिक दशाओं का अध्ययन करेंगे। प्रत्येक कार्य किसी भौतिक परिवेश में संपन्न होता है। भौतिक परिवेश यानी कि भौतिक पर्यावरण। यहाँ पर भौतिक परिवेश से तात्पर्य कारखाने के अंदर के परिवेश से है। कार्य की भौतिक दशाओं के अंतर्गत भौतिक पर्यावरण या परिवेश संबंधी उन कारकों को शामिल किया जाता है जो श्रमिकों की कार्य क्षमता को प्रभावित करती हैं। अगर ये भौतिक दशाएँ अनुकूल होती हैं तो श्रमिकों की कार्यक्षमता और उत्पादन में बढ़ोतरी होती है। वहीं अगर ये भौतिक दशाएँ प्रतिकूल होती हैं या विपरीत होती हैं तो श्रमिकों की कार्यक्षमता में गिरावट आती है और उत्पादन में भी कमी होती है। प्रमुख भौतिक कारक कौन-कौन से हैं ये हम जान लेते हैं। सबसे पहला भौतिक कारक है प्रकाश की उचित व्यवस्था। औद्योगिक क्षेत्र में भिन्न-भिन्न प्रकार के कामों को करने के लिए प्रकाश की भिन्न-भिन्न मात्रा की आवश्यकता होती है। सूक्ष्म या बारीक काम होते हैं उनके लिए तेज प्रकाश की, और जो साधारण कार्य होते हैं उनके लिए सामान्य प्रकाश की आवश्यकता होती है। लेकिन फिर भी प्रकाश ना तो इतना अधिक तेज होना चाहिए कि जो लोग काम करने वाले हैं उनकी आंखों में चकाचौंध का अनुभव हो, और ना ही इतना कम होना चाहिए कि काम करते समय आंखों पर बहुत ज़्यादा जोर डालना पड़े। जहाँ तक संभव हो प्राकृतिक प्रकाश की व्यवस्था होनी चाहिए, लेकिन अगर प्राकृतिक प्रकाश उपलब्ध होना संभव नहीं है तो कृत्रिम प्रकाश का प्रबंध किया जाना चाहिए। दूसरा भौतिक कारक है अनुकूल ताप। तापमान का शरीर की कार्यक्षमता पर सीधा प्रभाव पड़ता है। बहुत ज़्यादा गर्मी या तापमान शारीरिक स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। इससे दुर्घटनाओं की आशंका भी बढ़ती है। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होने पर श्रमिकों की कार्यक्षमता प्रभावित होती है और काम करने में उनकी रुचि घट जाती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि कारखाने में उचित ताप की व्यवस्था की जाए। शुद्ध वायु की व्यवस्था, औद्योगिक संस्थानों में बहुत से ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से वहाँ की वायु निरंतर दूषित होती रहती है। इसलिए ज़रूरी है कि कारखाने में शुद्ध वायु की व्यवस्था की जाए। दूषित वायु जहाँ एक ओर स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है, वहीं दूसरी ओर इससे श्रमिकों की कार्यक्षमता भी घटती है। औद्योगिक संस्थानों में शुद्ध वायु के लिए उचित संवातन की व्यवस्था होनी चाहिए। संवातन से मतलब ताज़ी हवा का कमरे के अंदर या किसी भी स्थान पर प्रवेश करना और दूषित वायु का वहाँ से बाहर निकलना। इसके अतिरिक्त ये भी ज़रूरी है कि जो हवा है उस हवा में नमी की आवश्यक मात्रा भी ज़रूर मौजूद हो। शोर तथा कोलाहल, बहुत ज़्यादा शोरगुल या कोलाहल से व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक स्थिति पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और साथ ही साथ उसकी एकाग्रता भी भंग होती है। बहुत अधिक शोर से ब्लड प्रेशर, मानसिक तनाव और हृदय से संबंधित विभिन्न बीमारियाँ हो सकती हैं। इसलिए ज़रूरी है कि औद्योगिक संस्थानों में शोर या कोलाहल को कंट्रोल किया जाए। कार्य के घंटे, हर व्यक्ति के काम करने की एक सीमा होती है और जब उस सीमा से अधिक कार्य व्यक्ति करता है तो उसकी कार्यक्षमता घटती है और साथ ही साथ उसका स्वास्थ्य दिन प्रतिदिन गिरता जाता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि औद्योगिक संस्थान में कार्य के घंटे निर्धारित हों और उससे ज़्यादा समय तक कार्य कराना अवैधानिक होना चाहिए। कार्य के मध्य विश्राम, लगातार काम करने से जहाँ कर्मचारी थक जाता है, साथ ही वो ऊब भी जाता है और उसके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इसलिए श्रमिकों की कार्यक्षमता को बनाए रखने के लिए औद्योगिक संस्थानों में काम के बीच में आधे या एक घंटे का अवकाश होना चाहिए और जनरली औद्योगिक संस्थानों में ऐसा अवकाश होता है। इस अवकाश में श्रमिक भोजन ग्रहण करते हैं और कुछ विश्राम करते हैं। संगीत की व्यवस्था, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार कार्य करते समय संगीत सुनने से कार्य के प्रति रुचि और गति बनी रहती है, साथ ही थकान का अनुभव भी नहीं होता। इसलिए औद्योगिक संस्थानों में संगीत की व्यवस्था की जानी चाहिए। पर्याप्त सफाई व्यवस्था, औद्योगिक संस्थान के अंदर सफाई की उचित व्यवस्था होनी चाहिए क्योंकि गंदगी से विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ होती हैं। स्वच्छ वातावरण में श्रमिक जहाँ एक ओर उत्साह और प्रसन्नता से काम करते हैं, वहीं इसका सीधा प्रभाव उनकी कार्यक्षमता पर पड़ता है। पेयजल की व्यवस्था, कारखाने में श्रमिकों के पीने के लिए साफ पानी निश्चित रूप से उपलब्ध होना चाहिए। गर्मियों में शीतल जल का प्रबंध होना चाहिए। शौचालय एवं मूत्रालय की व्यवस्था, कारखाने के अंदर ही महिलाओं और पुरुषों के लिए अलग-अलग शौचालय और मूत्रालय की व्यवस्था होनी चाहिए।
साथ ही ये ज़रूरी है कि इन स्थानों की पर्याप्त सफाई रखी जाए। व्यक्तिगत दूरी की व्यवस्था। एक श्रमिक को काम करने के लिए कम से कम 50 वर्ग फुट स्थान स्वास्थ्य की दृष्टि से सही माना जाता है। अगर ऐसा नहीं होता तो उद्योग के भीतर भीड़ के कारण दुर्घटनाएँ घटने की संभावना बनी रहती है। इसलिए आवश्यक है कि औद्योगिक संस्थान में व्यक्तिगत दूरी की व्यवस्था रखी जाए। दुर्घटनाओं से सुरक्षा। कारखाने में जो भी मशीनें लगी होती हैं, उन मशीनों से श्रमिकों की सुरक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि ये मशीनें कई बार कर्मचारियों के दुर्घटना या मृत्यु का कारण बनती हैं। मशीनों के बीच पर्याप्त दूरी होनी चाहिए और साथ ही साथ मशीनें कवर्ड होनी चाहिए। जितनी कोशिश हो उतनी ज़्यादा कवर्ड होनी चाहिए और साथ ही साथ कारखाने के अंदर दुर्घटनाओं से बचाव हेतु सभी आवश्यक सुरक्षा उपायों को अपनाया जाना चाहिए। जलपान की व्यवस्था। श्रमिकों के लिए कारखाने के अंदर ही जलपान की व्यवस्था होनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कार्य की उपयुक्त मनोवैज्ञानिक दशाओं की। ये मनोवैज्ञानिक दशाएँ कर्मचारियों के ऊपर मनोवैज्ञानिक प्रभाव डालती हैं। ये मनोवैज्ञानिक दशाएँ इस प्रकार से हैं। अधिकारियों का श्रमिकों के प्रति व्यवहार। किसी औद्योगिक संस्थान के अधिकारियों के द्वारा कर्मचारियों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार किया जाता है तो इससे कर्मचारियों में उत्साह और कार्य के प्रति लगन बनी रहती है। लेकिन इसके विपरीत अधिकारी अगर कर्मचारियों के साथ बुरा व्यवहार करते हैं, कर्मचारियों में क्षोभ और विद्रोह की भावना जन्म लेती है, जिसकी वजह से इन दोनों ही वर्गों में, यानी अधिकारी वर्ग और कर्मचारी वर्ग, इन दोनों के बीच में जो संबंध होते हैं वो बिगड़ जाते हैं और औद्योगिक वातावरण तनावपूर्ण हो जाता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि औद्योगिक संस्थानों में अधिकारियों द्वारा कर्मचारियों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण, मधुर और मानवीयता पर आधारित व्यवहार होना चाहिए। श्रमिकों के आपसी संबंध, अधिकारियों के कर्मचारियों के प्रति संबंध ही नहीं बल्कि श्रमिकों के आपसी संबंध भी मधुर होने चाहिए। साथ ही ये संबंध सहयोगपूर्ण और मित्रतापूर्ण होने चाहिए। जिन औद्योगिक संस्थानों में कर्मचारियों में आपस में प्रेम, मैत्री और भाईचारे का संबंध होता है, वहाँ कर्मचारी संतुष्ट रहते हैं और उसकी वजह से उत्पादन में वृद्धि होती है। लेकिन इसके विपरीत यदि श्रमिकों के बीच तनावपूर्ण संबंध होते हैं तो औद्योगिक शांति भंग होती है और उत्पादन घटता है। सुरक्षा एवं स्थायित्व। औद्योगिक संस्थानों में काम करने वाले श्रमिक अपने व्यवसाय और नौकरी की सुरक्षा और स्थायित्व चाहते हैं। यदि श्रमिकों की नौकरी अस्थायी है और उन्हें यह डर है कि वो कभी भी समाप्त की जा सकती है तो ऐसी स्थिति में कर्मचारी रुचि और लगन से काम नहीं करेगा। इससे उत्पादन घटेगा क्योंकि कर्मचारी उत्पादन को बढ़ाने के लिए प्रयास नहीं करेंगे। इसलिए ये ज़रूरी है कि श्रमिकों को कुछ समय के बाद स्थायी बना देना चाहिए, यानी उसकी नौकरी स्थायी कर देनी चाहिए, जिससे श्रमिकों को संतोष मिलता है और वो लगन से काम करते हैं और उत्पादन में वृद्धि होती है। उचित प्रलोभन औद्योगिक क्षेत्र में उत्पादन की बढ़ोतरी के लिए और एक स्वस्थ वातावरण बनाए रखने के लिए श्रमिकों को विभिन्न प्रकार के प्रलोभन दिए जाने चाहिए, जैसे समय समय पर वेतन वृद्धि, प्रमोशन, बोनस, आवश्यकता पड़ने पर अवकाश, प्रशंसा पत्र आदि। इससे श्रमिकों में उत्साह और रुचि बनी रहती है। नियमानुसार पदोन्नति के अवसर। किसी भी औद्योगिक संस्थान में कार्य की विभिन्न श्रेणियां होती हैं। जब कोई कर्मचारी संतोषजनक और अच्छा कार्य करता है और उस कर्मचारी को उच्च पद प्रदान किया जाता है तो ये क्रिया पदोन्नति कहलाती है। पदोन्नति के कारण कर्मचारियों को अच्छा काम करने की प्रेरणा मिलती है। इससे जहां एक ओर उद्योग को अपनी ही इकाई से अनुभवी कर्मचारी मिलते हैं, वहीं दूसरी ओर कर्मचारियों में भी कार्य के प्रति प्रेरणा और उत्साह बना रहता है। आज के इस वीडियो में जहां एक ओर हमने कार्य की उपयुक्त भौतिक दशाओं का अध्ययन किया, वहीं दूसरी ओर हमने कार्य की उपयुक्त मनोवैज्ञानिक दशाओं का भी अध्ययन किया। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा और मेरे चैनल के वीडियोस आपको पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। नमस्कार।